हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 26 की worksheet को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है GRAMMAR. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है fill in the blanks with I और मी। बच्चे यहाँ पर ब्लैंक्स को आई और मी से फिल करना है। फर्स्ट है have no books, तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे I, I have no books, मेरे पास बुक नहीं है। गिव your pen, तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों? Me, give me your pen, मुझे अपना पेन दो। Can see the picture, तो बच्चे यहाँ पर क्या लिखेंगे? I, can I see the picture, क्या मैं तस्वीर देख सकता हूँ। नेक्स्ट है my mother told about your home, मेरी माँ ने आपके घर के बारे में बताया, तो किसको? मुझे, यहाँ पर लिखेंगे मी। नेक्स्ट है my brother bought a dress for, मेरे भाई ने एक ड्रेस खरीदी किसके लिए? फॉर मी, तो यहाँ पर भी मी लिखेंगे, मेरे लिए। अब है question number two, fill the blanks with we और अस। बच्चे यहाँ पर ब्लैंक्स को वी और अस से फिल करना है। फर्स्ट है शुड प्ले एवरी डे, तो यहाँ पर लिखेंगे we, we should play every day, हमें रोजाना खेलना चाहिए। नेक्स्ट है basketball is good for to increase height, basketball जो है इंक्रीज बढ़ाने के लिए अच्छी है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? अस। नेक्स्ट है all love to live in green surrounding, सभी जो है हरे भरे वातावरण में रहना पसंद करते हैं, तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे हम we, we all love to live, हम सभी को हरे भरे वातावरण में रहना पसंद होता है। नेक्स्ट है green and clean Delhi is good for, green और क्लीन दिल्ली हमारे लिए अच्छी है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम अस। नेक्स्ट है all of should grow plants, plants किसको उगाने चाहिए? इट मीन्स हम सभी को, तो यहाँ पर लिखेंगे us, all of us should grow plants. अब बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री है write ten sentences on importance of sports. बच्चों स्पोर्ट्स की इम्पोर्टेंस पर आपको दस वाक्य लिखने हैं, तो बच्चों आंसर है sports play a major part in improving our physical fitness. Sports हमारी फिजिकल फिटनेस को इम्प्रूव करने में एक मेजर पार्ट प्ले करते हैं। It helps in developing self confidence and physical toughness. यह हमें शारीरिक टफनेस, मजबूती और सेल्फ कॉन्फिडेंस को डेवलप करने में मदद करते हैं। There are two type of sports, indoor and outdoor. दो प्रकार के होते हैं स्पोर्ट्स, कैसे? इंडोर जो कि हम घर के अंदर खेलते हैं एंड आउटडोर जो बाहर खेलते हैं। I love playing many outdoor games, मुझे बहुत से आउटडोर गेम्स खेलना पसंद है। I also play cricket in the park near my home, मैं अपने घर के पास पार्क में क्रिकेट खेलता हूँ। Every sport rule to ensure fair competition, प्रत्येक स्पोर्ट में एक फेयर कॉम्पिटिशन के लिए रूल्स होते हैं।
Sports help to improve our physical and mental coordination. Sports हमारे फिजिकल, इट मीन्स शारीरिक और मेंटल मानसिक कोऑर्डिनेशन सामंजस्य को इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। Sports teach us discipline, the value of time and unity. Sports हमें अनुशासन, टाइम की वैल्यू और यूनिटी सिखाते हैं। Participation in sports can help in relieving from stress. Stress खेलों में भाग लेने से हमारे स्ट्रेस को कम करने में मदद मिलती है। नेक्स्ट है sports are an essential part of everybody's life. Sport प्रत्येक के जीवन का एक जरूरी पार्ट होते हैं। अब है बच्चों question number 4, write 10 sentences on green India clean India. बच्चों आपको ग्रीन इंडिया और क्लीन इंडिया टॉपिक पर 10 वाक्य लिखने हैं। तो बच्चों आंसर है India is one of the beautiful countries in the world. India world की कंट्रीज में से सबसे सुंदर देश है। There is some negative factors in the country such as pollution. लेकिन हमारे देश में कुछ नेगेटिव नकारात्मक फैक्टर्स भी हैं जैसे कि प्रदूषण आदि। Greenness is only method to improve the poor condition of country. Greenness ही चारों तरफ हरा भरा करने से ही हमारे जो देश की पुअर कंडीशन है उसे इम्प्रूव किया जा सकता है। The hallmark of a developed nation is the greenery and cleanliness. किसी भी देश का जो हॉलमार्क होता है, पहचान होती है, वो उसकी ग्रीनरी और क्लीनलीनेस से होती है। Swachh Bharat Abhiyan is the drive which was started by Prime Minister Narendra Modi aiming towards clean and green India. Swachh Bharat Abhiyan जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इंडिया को क्लीन और ग्रीन रखने के लिए शुरू किया गया। We should plant more trees to spread greenery around. हमें चारों तरफ हरियाली फैलाने के लिए अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए। One can begin greenness from its own home और पार्क। कोई भी व्यक्ति ग्रीननेस को अपने घर या पार्क से शुरू कर सकता है, इट मीन्स पेड़ पौधे लगाकर। It is our duty to make our country clean and green. हमारे देश को क्लीन, साफ और ग्रीन हरा भरा रखना हमारी ड्यूटी है। Should be a ban on fossil fuels. Fossil fuels पर बैन होना चाहिए, इन्हें रोका जाना चाहिए। The government must create forest belt near every city और टाउन। सरकार को प्रत्येक सिटी और प्रत्येक टाउन के पास में एक फॉरेस्ट बेल्ट लगानी चाहिए। अब है बच्चों question number 5, write the opposite of the following. यहाँ पर बच्चों कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिनके आपको अपोजिट लिखने हैं। वाइज, वाइज मीन्स होता है बुद्धिमान, वाइज का अपोजिट क्या होगा? फूल, मूर्ख। नेक्स्ट है लव, लव का मीनिंग होता है प्रेम, जिसका अपोजिट है हेट, घृणा। नेक्स्ट है ट्रू, ट्रू मीन्स होता है सही, ट्रू का अपोजिट है फॉल्स, गलत। ब्यूटीफुल सुंदर, ब्यूटीफुल का अपोजिट है अगली, भद्दा, बदसूरत। नेक्स्ट है केयर, केयर का मीनिंग होता है देखभाल करना। नेग्लेक्ट नकारना। नेक्स्ट है लार्ज, लार्ज मीन्स होता है बड़ा। टाइनी, तो बच्चों लार्ज का अपोजिट क्या होगा? टाइनी, बहुत ही छोटा। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.